हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Savi's Kitchen में। आज हम बनाएंगे galgal ka khatta meetha Achar। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। गलगल नींबू की ही एक प्रजाति होती है, इसे हम पहाड़ी नींबू भी बोलते हैं। विटामिन सी से भरपूर ये नींबू हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। आप इस अचार को सालों साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और बहुत ही टेस्टी हमारा अचार बन करके तैयार होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर लेने हैं गलगल यानी कि पहाड़ी नींबू। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर इसको अच्छे से वॉश कर लेना है और वॉश करके किसी सूखे कपड़े से इसको अच्छे से पोंछ लेना है। जब भी अचार बनाए तो गलगल को अच्छे से हमें पोंछ लेना है, बिल्कुल भी गीला नहीं रहना चाहिए। गीला रह गया तो हमारा अचार जल्दी से ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से हमें बीच में से इसको कट कर लेना है और जो इसके अंदर के बीज हैं उसको हमें बाहर निकाल देना है। और इस तरह से हम इसके दो तीन टुकड़े कर लेंगे बीच में से और इसके बारीक बारीक पीसेस हमें करके तैयार कर लेने हैं। गलगल का जो छिलका होता है वो बहुत ही ज़्यादा मोटा होता है, जो स्किन होती है इसकी बहुत ही मोटी होती है और जो नॉर्मल हम nimbu ka Achar डालते हैं उसकी स्किन जो होती है बहुत ही ज़्यादा पतली होती है। तो मोटी स्किन वाले गलगल का जो अचार बन कर के तैयार होता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन कर के तैयार होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसके बारीक टुकड़े कट कर लेने हैं और जो बीज हैं उनको अलग कर देना है। वैसे इस अचार को बीज के साथ भी बनाया जा सकता है, अगर आप चाहें तो बीज के साथ भी इसको बना करके तैयार कर सकते हैं। तो सारे पीसीस को इस तरह से बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लेना है। बारीक टुकड़ों में कट करने से हमारा जो अचार है बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाता है, जल्दी से गल जाता है। तो इस तरह से हमें यहाँ पर इसके सारे बारीक टुकड़े कट कर लेने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी को बारीक काट करके तैयार कर लिया है और इसके बीज जो है वो हमने अलग कर दिए हैं। तो अब हमें यहाँ पर लेना है एक बड़ा बर्तन और बड़े बर्तन के अंदर हमें यहाँ पर गलगल को ट्रांसफ़र कर देना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे मसाले। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर डालना है नमक। तो नमक आप यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा डालें क्योंकि नींबू जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा खट्टे होते हैं, तो हमें यहाँ पर नमक की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है। तो टोटल मैंने यहाँ पर चार चम्मच नमक डाला है और गलगल का वज़न जो है यहाँ पर 500 ग्राम है। तो 500 ग्राम गलगल में चार चम्मच नमक काफ़ी है, तो चार चम्मच हमने यहाँ पर नमक डाल दिया है। अब हमें यहाँ पर इसको मीठा करना है। तो मीठा करने के लिए हमें यहाँ पर चीनी को बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। चीनी का हमें यहाँ पर पाउडर डालना है। तो टोटल मैंने यहाँ पर चार चम्मच नमक और चार चम्मच ही पीसी हुई चीनी डाली है। तो बहुत ही टेस्टी खट्टा मीठा अचार बन करके तैयार होता है। आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डाल देनी है कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर से जो इसका कलर और टेस्ट दोनों ही बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं।
एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देनी है अजवाइन। अजवाइन से जो इसका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। एक चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे काला नमक। काला नमक आप यहाँ पर ज़रूर डालें। और एक चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे लाल मिर्ची पाउडर। और एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है गरम मसाला। गरम मसाला आप यहाँ पर कोई भी डाल सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर घर का बना हुआ गरम मसाला डाला है। एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है धनिया पाउडर। पाँच से छः हमें यहाँ पर डाल देनी है साबुत लौंग। इससे जो टेस्ट है अचार का बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और इसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है। तो आप यहाँ पर पाँच से छः साबुत लौंग डाल देनी है। एक चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है भुना हुआ जीरा। अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है पिसी हुई काली मिर्ची पाउडर। हमने यहाँ पर काली मिर्ची को साबुत भी डाला है और थोड़ी सी हम यहाँ पर पिसी हुई भी डालेंगे, आधी छोटी चम्मच। बस सारे मसाले हमने यहाँ पर डाल दिए हैं और अब हमें यहाँ पर इस तरह से स्पैचुला की मदद से सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देना है गलगल के अंदर। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे आप किसी डब्बे में भर करके इसको धूप में रख देना है दो से तीन दिन के लिए। और अगर आप इस अचार को इंस्टेंट खाना चाहते हैं तो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको आपको दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम गैस की फ्लेम पर पका लेना है। इससे आप इस अचार को इंस्टेंट भी खा सकते हैं। तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे इस अचार को आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी गलगल का ये अचार बन कर के तैयार होता है, खट्टा मीठा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सारे मसालों का अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और हमारा अचार बिल्कुल बन कर के तैयार हो चुका है। तो अब हमें इसको डब्बे में भर कर के रख देना है और इसको तीन से चार दिन के लिए धूप में हमें रख देना है। इससे हमारा जो अचार है बिल्कुल परफेक्ट बन कर के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही टेस्टी हमारे अचार बन कर के तैयार होता है और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा भी करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने सभी रिश्तेदारों में, दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। एक लाइक का बटन है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। और मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए एक बेल आइकन का बटन है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें। इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। फ्रेंड्स, मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना ना भूलें। तो लीजिए, तैयार है बहुत ही टेस्टी खट्टा मीठा galgal ka Achar, विटामिन सी से भरपूर, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना और इस अचार को आप पराठों के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे अचार लगता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।